नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस YouTube channel Online Study में। तो आज हम लोग बात करेंगे 25 अप्रैल से संबंधित महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, उत्तरी कोरिया प्रमुख हाल ही में किस यात्रा पर है? इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक चीन, ऑप्शन बी है रूस, ऑप्शन सी मिस्र और ऑप्शन डी सऊदी अरब। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी रूस। तो उत्तरी कोरिया के शीर्ष नेता जो है किम जोंग अपनी निजी ट्रेन से रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ जो है अपनी पहली मुलाकात के लिए रूस पहुंचे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो। तो संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट के अनुसार प्रत्येक वर्ष कार्य क्षेत्र में दुर्घटनाओं और कार्य के चलते हुए बीमारियों से कितने कामगारों की मौत हो जाती है? तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक साढ़े अट्ठारह लाख, ऑप्शन बी है उन्नीस पॉइंट एट आठ लाख, ऑप्शन सी है बाईस दशमलव चार लाख और ऑप्शन डी है सत्ताईस दशमलव आठ लाख। तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो ऑप्शन डी है सत्ताईस दशमलव आठ लाख। तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि हर साल कार्य से जुड़ी दुर्घटनाओं और कार्य के चलते हुए बीमारियों से सत्ताईस दशमलव आठ लाख कामगारों की मौत हो जाती है। ये जो कारण है, यह जो मौत होने की सबसे बड़ी कारण है जो काम के लंबे घंटे और बीमारियों के चलते ऐसा होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। तो हाल ही में किस देश के पत्रकार सिरिल अल्मीदा ने असैन्य और फौज के रिश्तों की आलोचनात्मक और अनवरत कवरेज के लिए the International Press Institute IPI के world world press freedom hero पुरस्कार जीता है? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक Pakistan, option B Saudi Arab, option C मिस्र और ऑप्शन डी है बांग्लादेश। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान के एक जो है पत्रकार सिरिल अल्मीदा ने देश में असैन्य और फौज के रिश्तों को आलोचनात्मक और अनवरत कवरेज के लिए the International Press Institute I IPI के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम हीरो पुरस्कार जीता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2019 में भारत का कौन सा स्थान है? तो आपका ऑप्शन है अस्सी स्थान, ऑप्शन बी पचहत्तरवां स्थान, ऑप्शन सी है पचासीवां स्थान और ऑप्शन डी है सत्तरवां स्थान। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक अस्सीवां स्थान है। तो हाल ही में जो वैश्विक प्रतिस्पर्धा वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक जिसे ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटेटिवनेस इंडेक्स कहते हैं इंग्लिश में, उसे 2000 जो हुई उन्नीस का छठा संस्करण जारी किया गया है। इस सूचकांक के अनुसार भारत को अस्सीवें स्थान पे जगह मिला है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पक्षी विभाग ने हाल ही में किस स्थान पर बांगी बांगी व्हाइट आई बर्ड की खोज की है? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन एक ब्राजील, ऑप्शन बी है इंडोनेशिया, ऑप्शन सी है कंबोडिया और ऑप्शन डी है भारत। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी इंडोनेशिया। तो पक्षी वैज्ञानिकों ने जो है हाल ही में इंडोनेशिया में बॉगी बॉगी व्हाइट आई बर्ड तथा वकाबी व्हाइट आई बर्ड की खोज की है और वैज्ञानिक ने इन पक्षियों पर शोध जो है आरंभ कर दिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः। तो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने राष्ट्रीय आवास बैंक एनएचबी और किस बैंक में अपनी पूरी हिस्सेदारी क्रमशः 1450 करोड़ और 20 करोड़ रुपये में सरकार को बेच दी है? तो इसका ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर एक है राष्ट्रीय कृषि एवं विकास बैंक, ऑप्शन बी है भारतीय स्टेट बैंक, ऑप्शन सी है पंजाब नेशनल बैंक और ऑप्शन डी है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका जो है ऑप्शन नंबर एक। तो राष्ट्रीय रिजर्व, भारतीय रिजर्व बैंक जो है आरबीआई ने राष्ट्रीय आवास बैंक एनएचबी और राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड में अपनी पूरी हिस्सेदारी क्रमशः 1450 करोड़ रुपये और 20 करोड़ रुपये में सरकार को बेच दिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात है। तो अफ्रीका के किस देश में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर दुनिया भर में मलेरिया का पहला वैक्सीन लॉन्च किया गया? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक लीबिया, ऑप्शन नंबर बी है Morocco, option number C Malawi और ऑप्शन नंबर डी है अंगोला। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है मलावी। तो विश्व का पहला मलेरिया का टीका टीका जो है अफ्रीकी देश मलावी में लॉन्च कर दिया गया है, जो विश्व भर में प्रत्येक साल लाखों मौतों के कारण मलेरिया का पहला टीका लॉन्च किया गया है। इस जानलेवा बीमारी से बच्चों को बचाने के लिए पिछले 30 साल से इस टीके को लाने का प्रयास किया जा रहा था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। तो किस हाई कोर्ट ने टिकटॉक के एप्पल प्ले स्टोर और गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड न किया जाने वाले बैन एक हफ्ते बाद हटा लिया? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक Delhi high court, option B है Madras high court, option number C Allahabad high court और ऑप्शन डी है पटना हाई कोर्ट। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो है मद्रास हाई कोर्ट। तो मद्रास हाई कोर्ट ने जो है टिकटॉक के एप्पल प्ले स्टोर और गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड न किया जा सकने वाला बैन एक हफ्ते बाद हटा लिया। टिकटॉक की जो है पेरेंट कंपनी बाइट डांस के मुताबिक उसके पास आपत्ति आपत्तिजनक कंटेंट को अपलोड रोकने वाली टेक्नोलॉजी है, इसीलिए जो है उस पर से बैन हटा लिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ। तो वैज्ञानिकों के अनुसार किस ग्रह पर संभावित तौर पर पहले ज्ञात भूकंप के झटके का पता लगाया है? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक मंगल ग्रह, ऑप्शन नंबर बी है बुध ग्रह, ऑप्शन नंबर सी है शनि ग्रह, ऑप्शन नंबर डी है बृहस्पति ग्रह। तो इसका सही जवाब जो है आपका ऑप्शन नंबर एक है मंगल ग्रह। तो वैज्ञानिकों ने तेईस अप्रैल जो है तेईस अप्रैल 2019 को बताया है कि उन्होंने मंगल ग्रह पर संभावित तौर पर पहले ज्ञात भूकंप के झटकों का पता लगाया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस और आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है।
तो चलिए इससे भी देखते हैं। तो हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने किस वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए निर्देश निर्देश जो है दिशा निर्देश जारी किया है? तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन एक सात वर्ष, ऑप्शन बी है दस वर्ष, ऑप्शन सी है चौदह वर्ष और ऑप्शन डी है पाँच वर्ष। तो इसका सही जवाब जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी है पाँच वर्ष। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के नए दिशा निर्देश के अनुसार एक वर्ष से कम उम्र के शिशुओं को इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन से जो है बिल्कुल भी परिचित नहीं होने चाहिए और पाँच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए स्क्रीन देखने का समय एक दिन में एक घंटा से जो है अधिक नहीं होना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।